सोमवार को महागणपती हवन के साथ बाघमरी मठ में चार दिवसिय अनुष्ठान शुरू हुआ मठ बाघमरी गद्धी के पीथा धीश्वर बलवीर गिरी महाराज ने बताया कि 26 जन्वरी को मा सरस्वती, मा बागेश्वरी, गुरू निरंजन देवकार्ति के स्वामी की मूर्ती की प्रान प्रतिष्ठा की जाएगी मठ बाघमरी गद्धी के पीथा धीश्वर बलवीर गिरी महाराज ने बताया कि 11 ब्रामन दक्षन भारत के और मठ के 21 ब्रामनों ने सोमवार को महागणपती हवन के साथ अनुष्ठान शुरू किया अज मठ बाघमरी गद्धी में यहां माताओं के अस्थापना होने वाली है उसे का अनुष्ठान शुरू हुआ है जिसमें आज कर विशेशकर महागणपती हवन किया गया रक्षोगन हवन किया गया इसके बाद प्रकार शुद्धी पूजन हुआ वही सांध्यकालीन पूजन में वास्तु पूजन, रक्षोहन वहन, बलिदान पूजन किया गया महंत में बताया कि मंगनलवार को विम परिग्रा और दुर्गा हवन होगा साथ ही सांध्यकालीन पूजन में विम्प शुद्धी और अधिवास पूजन होगा इस अनुष्ठान में 11 ब्रामन दक्षन भारत के और 21 ब्रामन मट के पूजन में शामिल है बलवीर गिरी महाराज ने बताया कि मट परिसर में इसमें अश्ट बुजामा दुर्गा और भगवान कार्ति के स्वामी की प्रान प्रतिष्ठा के लिए अनुष्ठान शुरू किया गया है 26 जनवरी को विशेश आयोजन में दूर दूर से साधू संथ शामिल होंगे इस मौके पर विशाल भंडारा भी लगाया जाएगा ये अनुष्ठान चार दिन का रहेगा जिसमें 26 जनवरी वसंत पंचिमी की दिन माता बीणा वादिनी, माशरशुती, मावागेशुरी और भगवान निरंजन देव इनकी मुर्तियों की यहां स्तापना की जाएगी 25 जनवरी को सुबह अधिवास पूजा और सुब्रमहंत हवन, सांध्य में शयाधिवास और कलश स्थापना होगी इसके अलावा 26 जनवरी बसन पंचिमी के दिन प्रान प्रतिश्था, प्रतिश्था अधिवास हवन, कला तत्तव हवन, कलश अभिशेक और महापूजन होगा शाम को भंदारा लगाया जाएगा कर दो सके और करेदा और स्थापना होगी